नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। प्यारे दोस्तों, आप सभी लोगों का आपके अपने YouTube channel BS online study में मैं ब्रिजेश आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम लोग इस बारे में पढ़ेंगे कि स्वतंत्र भारत की चुनौतियां क्या-क्या थी, यानी जब भारत स्वतंत्र हुआ तो उस समय भारत को कौन-कौन सी चुनौतियां सामने आई, इसी के बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे। दोस्तों, यह आप सभी लोगों के लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट वीडियो है, जो आपके, अगर आप सभी लोग जूनियर की तैयारी कर रहे हैं, उत्तर प्रदेश जूनियर टीचर की, तो दोस्तों उसके लिए यह वीडियो स्पेशली बनाई जा रही है। तो दोस्तों देर न करते हुए चलिए हम आज की वीडियो को शुरू करेंगे। और दोस्तों अगर आप सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को एक बार पुनः पूरा देखें, और अगर आप सभी लोगों को पसंद आए तो वीडियो को शेयर और लाइक जरूर करें। तो दोस्तों चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। स्वतंत्र भारत की सबसे बड़ी चुनौती स्वतंत्र रियासतों का भारत में विलय करना था। क्या था? स्वतंत्र भारत की जो सबसे बड़ी चुनौती थी वह स्वतंत्र रियासतों का भारत में विलय करना था। हैदराबाद में <clears throat> क्या दिया हुआ है दोस्तों? भारत के हैदराबाद रियासत का विलय 12 अक्टूबर 1948 को हुआ था। स्वतंत्रता के समय जम्मू कश्मीर रियासत के शासक महाराजा हरि सिंह थे। कौन थे? स्वतंत्रता के समय जो जम्मू कश्मीर रियासत के शासक थे वह महाराजा हरि सिंह थे। जम्मू कश्मीर का भारत में 26 अक्टूबर 1947 में विलय हुआ। कब हुआ था? 26 अक्टूबर 1947 में विलय हुआ। और 3 जुलाई 1972 को शिमला समझौता जुल्फिकार भुट्टो एवं इंदिरा गांधी के मध्य हुआ था। जो शिमला समझौता हुआ था वह जुल्फिकार भट्ट-, भुट्टो एवं इंदिरा गांधी के मध्य हुआ था 3 जुलाई 1972 ईस्वी को। ताशकंद समझौता 1966 में हुआ। कब हुआ? ताशकंद समझौता जो हुआ 1966 में हुआ था। फ्रांस की सरकार ने पांडिचेरी, चंद्रनगर तथा माहे भारत को उन्नीस सौ चौवन में सौंपा था। कब सौंपा था? उन्नीस सौ चौवन में फ्रांस की सरकार ने पांडिचेरी, चंद्रनगर तथा माहे भारत को उन्नीस सौ चौवन में सौंपा था। गोवा को भारतीय संघ में 1961 में शामिल किया गया। कब किया गया? 1961 को गोवा को भारतीय संघ में शामिल किया गया था। भारत एवं पाक के बीच सिंधु जल समझौता 1960 में हुआ। कब हुआ? 1960 ईस्वी में भारत और पाकिस्तान के बीच जो है सिंधु जल समझौता होता है। इकबाल ने सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा लिखा।
राष्ट्रीय ध्वज में लंबाई तथा चौड़ाई का जो उचित अनुपात होता है वह तीन संबंधे दो का होता है, यानी तीन अनुपाते दो का होता है। पंचशील समझौता भारत एवं चीन दो देशों के मध्य हुआ था। किसके किसके बीच हुआ था? भारत एवं चीन के दो देशों के मध्य दोस्तों इसका समझौता हुआ था। महात्मा गांधी की हत्या नाथूराम गोडसे ने 30 जनवरी 1948 को की। कब की थी? 30 जनवरी 1948 को। स्वतंत्र भारत की रियासतों के एकीकरण में वल्लभ भाई पटेल ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष भीमराव अंबेडकर थे। संविधान सभा के सलाहकार वी एन राव थे। कौन थे? वी एन राव थे। और का, जम्मू कश्मीर का भारत में विलय 26 अक्टूबर 1947 को हुआ था। कब हुआ था? 26 अक्टूबर 1947 को हुआ था। इसके बाद पंचशील सिद्धांत के कुछ घटक थे, जैसे प्रादेशिक अखंडता का आदर करना, आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप अहस्तक्षेप करना और अनाक्रमण की भावना, यह पंचशील सिद्धांत के घटक थे। तो दोस्तों स्वतंत्र भारत की चुनौतियां यही सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक थी जो आप सभी लोगों को बता दिया गया है। तो दोस्तों आप सभी लोगों को वीडियो कैसी लगी आप लोग कमेंट करके जरूर बताएं और ऐसी ही लेटेस्ट वीडियो के लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और अपने सभी मित्रों को इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और वीडियो को लाइक करें। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं आप सभी लोगों से अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।